Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो आज हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है खाना बनाने से। सुबह के सारे काम हो चुके हैं, चाय नाश्ता भी हो चुका है और आज है नौ जनवरी, दिन है मंगलवार का और सुबह के आठ बज रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने चूल्हे पर दाल चढ़ा दी है कुकर में और इधर हम बीनने लगे हैं चावल और हम लोग साथ में चाय भी लेकर आए थे। तो चाय को जो है ना कि चाय थोड़ी सी ठंडी हो गई है, तो हम लोगों ने कहा कि थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं, उसके बाद में पीते हैं। और जो लोग जो है ना कि खाली थोड़ा सा सुबह के टाइम रहते हैं उन लोगों को जल्दी से चाय दे दी थी, तो उन लोगों ने तो पी ली है, लेकिन तब तक चाय ठंडी हो गई थी, बिल्कुल ठंडी चाय हो गई थी। और इधर दाल हमारी बन चुकी है, तो जो है ना कि दाल को पलट लेंगे, कटोरी में कर लेंगे और तुरंत से ही हम रख देंगे चावल, तो जल्दी से हमारा खाना बन जाएगा। और इन दिनों का मौसम तो बहुत ही ख़राब रहता है। आज भी हमारे यहाँ बारिश हो रही है, कल शाम से ही बारिश हो रही है और अभी भी बारिश ही हो रही है। बादल छाए हैं और बारिश हो रही है। सुबह का मैंने थोड़ा सा क्लिप लिया था, वो क्लिप इधर उधर हो गया है, और नहीं तो आप सभी को दिखाते कि बहुत ज़्यादा बादल छाए हैं और एकदम से ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सुबह से ही बारिश होना शुरू हो गई है। तो अभी भी बादल तो छाए हैं, लेकिन थोड़ा सा मौसम खुल रहा है और धूप भी निकल रही है। ऐसा नहीं है कि धूप नहीं निकल रही, धूप भी निकल रही है और फिर से बारिश होने लगती है। तो जो है ना कि बारिश इस तरीके से होती है तो काम बढ़ा देती है हम लोगों के लिए। जो है ना कि कल के थोड़े से कपड़े भी पड़े थे, वो मैंने फैला दिए थे, तो तुरंत से ही कपड़े जो है ना कि फैलाते हैं और फिर से समेटने होते हैं जब बारिश होने लगती है। तो यही चल रहा है सुबह से। तो एक बार हम कपड़े फैला चुके थे, लेकिन फिर बारिश होने लगी तो मैंने कपड़े फिर से सारे रख दिए हैं और फिर से सोच रहे थे कि कपड़े फैला देते हैं क्योंकि थोड़ा सा मौसम खुल गया था। तो जो भी कल के कपड़े हैं वो तब तक सूख जाएंगे और जो आज के कपड़े होंगे वो हम बाद में धुलेंगे, बाद में डाल देंगे सूखने के लिए। और यहाँ पर दाल को तो मैंने पलट कर रख दिया है और अब दाल में लगा देते हैं छौंका लाल मिर्च से और लहसुन से। तो दो ही चीज़ों से ज़्यादा हम छौंका लगाते हैं जो मसूर की दाल होती है। वैसे तो जो अरहर की दाल होती है उसमें तो जीरे से लगाओ और लाल मिर्च से तो अच्छा रहता है, जो है ना कि स्वाद अच्छा आता है, लेकिन इसमें हम ज़्यादातर लहसुन से ही लगाते हैं। और यहाँ पर जो है ना कि फिर से हम आ गए थे कपड़े फैलाने के लिए क्योंकि हल्की सी धूप निकल आई है और फिर दोबारा से तुरंत से दो तीन घंटे बाद फिर से बारिश होने लगी थी। तो इस तरीके का इन दिनों में मौसम हो रहा है क्योंकि बारिश तो होने ही वाली है। जब तक बारिश नहीं होगी तब तक बादल नहीं हटेंगे, लेकिन पता नहीं हल्की हल्की सी बारिश हो रही है।
थोड़ा सा तेज़ हो जाए बारिश तो जो है ना कि बादल भी हट जाएं और धूप भी निकलने लगे। तो यहाँ पर मैंने जो भी कल के कपड़े थे दोबारा से फिर से फैला दिए हैं। और चादर जो थी ये तो उस दिन की ही है, कुछ कपड़े मेरे दो तीन दिन हो गए हैं तब के हैं, क्योंकि सूख नहीं रहे हैं कपड़े, तो सारे कपड़े जो है ना कि फैला देंगे तो अच्छे से सूख जाएंगे। और इधर बादल अभी भी छाए हैं हल्के से और हल्की सी धूप भी निकली है। ऐसा नहीं है कि धूप जैसे है ना कि निकल आई हो और बादल ना हो, लेकिन फिर भी बादल छाए हुए हैं। तो अब चलेंगे फिर से घर को। और तब तक जो है ना कि नए वाले रूम में हम आए थे और इन दिनों में हमारे यहाँ बड़ी अम्मा के यहाँ काम हो रहा है। यहाँ पर कुछ चीज़ें बन रही हैं ज़रूरत वाली, क्योंकि इस, अब शादी के भी दिन करीब भी आ रहे हैं, थोड़े ही दिन बाकी रह गए हैं। तो जो भी चीज़ें ज़रूरत वाली होती हैं वो थोड़ी बहुत चीज़ें बन रही हैं। और जो है ना कि घर की मरम्मत हो रही है, प्लास्टर हो रहा है, फर्श हो रही है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और ये बिस्तर पड़े हुए थे तो मैंने कहा बिस्तर हटा कर रख देते हैं। और यहाँ पर झाड़ू तो सुबह के टाइम लगा देते हैं, लेकिन फिर से जो है ना कि जूता और चप्पल के साथ में मिट्टी आ जाती है। जब आरोही के पापा जाते हैं दुकान पर तो जूता भी पहन कर आ जाते हैं यहाँ पर, तो मिट्टी भी मिट्टी हो जाती है फर्श पर। तो मैंने कहा दोबारा से झाड़ू लगा देंगे और अच्छे से यहाँ पर साफ़ सफाई कर देंगे। वैसे तो मैंने की है सफाई, अच्छे से सफाई की है। नीचे से जो भी कूड़ा उड़ा था वो सारा निकाल कर अच्छे से सफाई कर दी है। बस सामने सामने की ही सफाई करनी है। और चादर को बिछा दिया है। और यहाँ पर ठंडी बहुत ज़्यादा लगती है, एकदम से सीती जैसी बरसती है। एक तो विंडो से बहुत ज़्यादा हवा आती है और जबकि आरोही के पापा ने थोड़ा बहुत लगाया भी है, जो है ना कि अखबार भी लगाए हैं ढकने के लिए कि हवा ना आए, तो हवा को रोकने के लिए, लेकिन फिर भी हवा बहुत ज़्यादा यहाँ पर आती है। और ये मैंने स्टूल लिया है, शायद कल लिया है या परसों लिया है। तो आरोही जो है ना कि सभी लोगों ने लिया था स्टूल, तो आरोही भी जिद कर रही थी कि मम्मा एक स्टूल ले दो, हम भी खेलेंगे और बैठेंगे उस पर। तो मैंने ये ख़रीद दिया है आरोही के लिए। और ये यहाँ पर गांव में ही आए थे तो ये पचास रुपये का दिया है। और इधर जो है ना कि फिर हम आ गए हैं छत पर, क्योंकि वहाँ के तो सारे काम मैंने ख़त्म कर लिए थे। अब बस छत पर यहाँ पर झाड़ू वाड़ू लगा देते हैं, साफ़ सफाई कर देंगे। लेकिन यहाँ पर आज बहुत ज़्यादा लकड़ी कंडा सभी चीज़ें फैली पड़ी हैं। लकड़ियाँ जो है ना कि सूखने के लिए रख दी हैं चूल्हे पर, क्योंकि लकड़ियाँ बिल्कुल भी नहीं जल रही हैं। और लकड़ी कंडा कंडे तो हैं हमारे यहाँ, लेकिन लकड़ी थोड़े धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, बहुत ही मुश्किल से लकड़ी मिल पा रही हैं। और गीली भी लकड़ी हैं, वैसे सूखी हो लकड़ी तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धूप ना निकलने की वजह से बहुत ज़्यादा गीली लकड़ी है। और ये सारी चीज़ें जो है ना कि सभी लोग पहले से ही तैयारियां करके रख लेते हैं कि ठंड में धूप नहीं निकलेगी, लेकिन हमारे यहाँ ये सारी तैयारियां नहीं हो पाई थी, क्योंकि गैस भी जलती थी, लेकिन अब की बार जो है ना कि गैस हमारी नहीं आ पा रही है कुछ दिक्कतों की वजह से। तो हम लोग सोचते हैं चलो कोई बात नहीं, चूल्हे पर ही खाना बना लेंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा दिक्कत भी नहीं हो रही है चूल्हे पर भी खाना बनाने में। और ठंडी भी हो रही है तो ठंडी में अच्छा लगता है चूल्हे पर खाना बनाओ।
और जो है ना कि जो लोग कभी कभी चूल्हे का खाना खाते हैं वो लोगों को तो चूल्हे का खाना बना हुआ बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन हम लोग तो रोज़ ही खाते हैं, तो हम लोगों को तो एकदम से जो है ना कि गैस का खाना खाएं, गैस पर जो बनता है खाना, सब्जी बनती है, रोटियां सिकती हैं, वो खाना नहीं अच्छा लगता है। और ये चूल्हे का खाना जो है ना कि एकदम से आदत भी पड़ गई है, तो सभी लोग इस वजह से और भी नहीं गैस भरवा रहे हैं, क्योंकि सभी को ज़्यादा चूल्हे का ही खाना पसंद है। और जो लोग हमारे जैसे भैया दीदी जो भी हैं वो शहर में रहते हैं, वो लोग कभी-कभी खाते हैं, तो उन लोगों को भी जो चूल्हे की रोटियां होती है या सब्ज़ी बनी होती है बहुत ही पसंद आती है। क्योंकि मैंने कई भैया और दीदियों को देखा है ब्लॉग में कि बनाते हुए भी वो लोग शहर में रहते हैं, फिर भी चूल्हे पर ही खाना बनाते हैं और बहुत ही तारीफ़ करते हैं। तो हम लोग तो जैसे रोज़ ही हम लोगों की आ, जो है ना कि रोज़ ही बनाना होता है, खाना भी बनाना होता है, जो भी चीज़ें हैं वो चूल्हे पर ही बनानी होती हैं। और इधर आज दीदी ने डाल दी है रजाई सिलने के लिए, तो दो दिन हो चुके हैं धूप नहीं निकली है, तो दीदी ने कहा कि आज इसको सिल ही देते हैं, हल्की सी धूप निकल रही है और नहीं भी निकल रही है, तो फिर भी दीदी ने डाल दी थी रजाई। तो थोड़े से धागे हमने भी डलवाए थे, लेकिन ज़्यादा नहीं डलवा पाए, क्योंकि हमारी बीच वाली उंगली में जो सुई होती है उसका नकुआ होता है जिसमें धागा डालते हैं, वो छिद गया था, तो खून भी थोड़ा सा छलक गया था। फिर मैंने जो है ना कि नहीं डलवा पाए थे धागा, फिर बुआ ने डलवाए और भी कई लोग आए थे धागा डलवाने के लिए, जो कि हमारे परिवार की ही दीदियाँ आई थी। तो फिर दीदी की जो है ना कि रजाई तो सिल गई थी और थोड़ी सी हल्की सी जो धूप निकली थी उसी बीच हम कपड़े लेकर आ गए थे और बारिश फिर से होने लगी थी। तो कपड़े मैंने जो सूखे सूखे थे वो मैंने घर ही करके रख दिए हैं, क्योंकि नहीं तो फिर से बारिश होने लगेगी। तो अब दोबारा से फिर मैंने कपड़े नहीं फैलाए थे। और बूंदें देखो आप सभी को दिखाते हैं, पड़ रही हैं बूंदें इतने टाइम। और खाना हमारा एक तरफ चढ़ा दिया है, आलू उबलने के लिए रख दिए हैं। और आज दीदी की बिटिया भी जा रही हैं अपने ससुराल, अपने घर। तो वो साड़ी पहनने के लिए आई थी, तो हमारी देवरानी जी साड़ी में कांटा लगा रही थी, जो सेफ्टी पिन होता है वही लगा रही थी पल्लू में। और इधर आलू हमारे तो उबल चुके हैं और जो भी तैयारियां हैं वो भी कर लेते हैं धीरे धीरे। तो धनिया की पत्ती तब तक हम कट करके रख लेंगे, क्योंकि आलू अभी छीलने हैं और हरी मिर्च कट करके रख ली हैं। बस धनिया की पत्ती जो है ना कि कट करके रख लेते हैं। और नमक मिर्च भी हमारी ननद जी पीस कर ले आई हैं, क्योंकि हम लोग नमक मिर्च जो होती है, नमक मिर्च हल्दी मिर्च ये सारी चीज़ें जो है ना कि सिलबट्टे पर ही पीस कर ले आते हैं, वही मसाले हम डालते हैं। और सिलबट्टे का जो पिसा हुआ नमक मिर्च होता है उसका टेस्ट ही कुछ अलग होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और जो लोग जैसे जिनके यहाँ सिलबट्टा नहीं है वो लोग तो मजबूरी होती है उनकी कि वो लोग जो मार्केट से आता है वो वाला डालते हैं, लेकिन हम लोगों के यहाँ ये सारी चीज़ें गांव देहात में ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं जो कभी-कभी शहर में नहीं मिलती हैं, क्योंकि गांव में तो सभी चीज़ें होती हैं और पहले भी होती थी और अभी भी हैं सभी चीज़ें। कुछ चीज़ें नहीं हैं जो पहले मिलती थी, वो चीज़ें कुछ नहीं मिल पाती हैं।
और तब तक जो है ना कि बंदर आ गया था, जो बाद में मैंने कपड़े सूखने के लिए डाले थे, वो कपड़े खींच कर ले गए हैं बंदर आरोही के पापा की पैंट। तो यहाँ पर बैठा हुआ है और उसको आराम से चारों तरफ से जो है ना कि एकदम से लपेट ली है पैंट और हाथों में दबा कर बैठा है कि कहीं खाने पीने को मिल जाए तब हम इसको छोड़ें। और ऐसी हालत की थी पैंट की, वैसे फाड़ी तो नहीं थी लेकिन इतनी गंदी की थी, मिट्टी लगाई थी, कुछ कहना ही नहीं। तो हम सभी लोग दौड़ कर देख कर देखने के लिए भी गए थे, लेकिन फिर भी बंदर ने जो है ना कि पैंट तो अपनी इच्छा से ही छोड़ी थी और गंदी हो गई थी। और ये वाले कपड़े जो पड़े हैं, मैंने कहा ये वाले रख देते हैं समेट कर, नहीं तो ये वाले भी बंदर ले जाएगा। और जबकि हम लोग सभी लोग यहीं पर थे, तो इतने ज़्यादा बंदर हमारे यहाँ परेशान करते हैं। और कपड़े हमने डाल दिए हैं नीचे, अब सूखे तो नहीं थे, बस हल्के हल्के से ही जो है ना कि पानी ही निचुड़ गया था और बाकी के कपड़े सारे हमारे गीले थे। और दीदी की बिटिया चली गई हैं तो हम जो है ना कि गए थे वहाँ पर, और आरोही को जो है ना कि पैसे दे गई हैं दीदी की बिटिया, तो वही दे ये दिखा रही थी कि हमको पैसे दे गई हैं दीदी। और इधर आलू तो छिल गए हैं, बस अब भरता बना लेते हैं कचौड़ियों के लिए, क्योंकि आज हमारे यहाँ शाम शाम के खाने में बनने वाली हैं पूड़ी और कचौड़ी। नए साल पर नहीं बन पाई थी तो वही जो है ना कि आज बनने के लिए जा रही हैं, और अभी नया साल ही चल रहा है तो हम लोगों ने कहा चलो अब बना लेते हैं, कोई बात नहीं, नए साल पर नहीं बन पाई हैं। तो यहाँ पर आलू को मैंने अच्छे से छोट बिल्कुल बारीक बारीक सा फोड़ लिया है, हाथों से ही फोड़ा है, क्योंकि वैसे तो फोड़ने वाली एक मशीन भी आती है, हथे जैसी होती है, तो उससे भी अच्छे से फूट जाते हैं, लेकिन वो हमारे यहाँ नहीं है तो हाथ से ही हम लोग बना लेते हैं भरता। और यहाँ पर मिला दी है मैंने नमक मिर्च, हींग मिलाई है और धनिया और हरी मिर्च, सभी चीज़ें मिक्स करके अच्छे से बनाकर इसको रख देंगे। और पहले तो जो है ना कि सब्ज़ी बनाएंगे नमक मिर्च की, नमक मिर्च के आलू कौर लेंगे, रख देंगे। उसके बाद में ही हम लोग पूड़ी कचौड़ी बनाना शुरू करेंगे। तो जो है ना कि ये नमक मिर्च यही ख़ास बात होती है इसकी, जो भी आलू कौरो या फिर नमक मिर्च कचौड़ी में मिलाओ, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। और यहाँ पर जो है ना कि सारी तैयारियाँ हो गई हैं, सब्जी को बनाकर मैंने रख दिया है क्योंकि अभी सभी लोग खाएंगे खाना, सभी लोग बैठे हैं यहीं पर। हम लोग तो पहले से ही बैठे थे, पापा भी आ गए थे, आरोही के पापा भी आ गए थे, तो यहाँ पर सभी लोग आ गए हैं। तो अब बनाना मैंने हम लोगों ने शुरू कर दी है कचौड़ी। पहले थोड़ी सी कचौड़ी बनाएंगे और बीच में थोड़ी सी पूड़ी बना लेंगे। वैसे तो पूड़ी हम लोगों ने बहुत ही कम बनाई है, आटा थोड़ा सा ही मैंने लगाया है। और कचौड़ियाँ ढेर सारी बनाएंगे, कचौड़ियाँ सुबह तक खाएंगे क्योंकि सुबह भी नाश्ते में कचौड़ियाँ अच्छी लगती हैं। शाम के टाइम में तो कम ही सभी लोगों ने खान जो है ना कि ये कचौड़ियाँ खाई थी। सुबह के नाश्ते में ज़्यादा ही कुछ सभी लोग पसंद करते हैं चाय के साथ में। और इधर हमारी आरोही बना रही है पूड़ी कचौड़ी।
तो यहाँ पर जो है ना कि आरोही ना बनाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, तो आरोही ज़रूर ही बनाएंगे। तो पहले तो आरोही ने कुछ पूड़ियाँ बनाई थी, उसके बाद में कुछ कचौड़ियाँ भी बनाई थी, वो भी अपने आप ही आरोही ने सारी कचौड़ी और पूड़ी खाई थी जो अपने आप बनाई थी, किसी की बनी हुई नहीं खाई थी, अपने आप जो बनाई थी वही खाई थी। और कचौड़ी थोड़ी सी हम लोग बड़ी बड़ी ही बना रहे हैं, थोड़ा सा जल्दी भी हो जाता है और अच्छी भी लगती हैं जो बड़ी बड़ी कचौड़ियाँ होती हैं। लेकिन जब भी हमारी बुआ जी सासू माँ बैठी होती हैं तो वो एक बार ज़रूर ही बोलेंगी कि छोटी छोटी बनाओ। तो उन्होंने आज भी बोला था कि छोटी छोटी कचौड़ियाँ बनाओ, इतनी बड़ी बड़ी बना रही हो। तो उनके लिए दो चार कचौड़ियाँ हम लोगों ने छोटी बना दी थी, लेकिन अपने लिए सभी लोगों ने हम लोग बड़ी बड़ी ही कचौड़ियाँ बनाई थी, क्योंकि बड़ी बड़ी अच्छी लगती हैं खाने में। और जो है ना कि भरता जो होता है ये भी ज़्यादा भर जाता है, तो बहुत ही अच्छी लगती हैं खाने में। और यहाँ पर आरोही अब जो है ना कि कचौड़ियाँ बना रही हैं, पूड़ी तो बना ली हैं इन्होंने, अब कचौड़ियाँ बना रही हैं। तो थोड़ी कचौड़ियाँ भी दो चार बनाई थी और दो चार पूड़ियाँ भी। तो इधर हमारी गर्मा गर्म कचौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं, आप सभी भी खा लीजिए गर्मा गर्म आलू की कचौड़ी। तो हम लोग तो इसी तरीके से आलू की कचौड़ी बनाते हैं और बहुत ही अच्छी लगती हैं। और ज़्यादातर इन दिनों में हमारे यहाँ आलू की ही कचौड़ी बन रही है। जब आलू नहीं होता है या फिर आलू महंगा हो जाए तब हम लोग दाल की कचौड़ी बनाते हैं। वैसे तो आलू की ही कचौड़ी सभी लोग पसंद भी करते हैं और ज़्यादा ही कुछ हमारे यहाँ आलू की ही कचौड़ी बनती है। और आलू हमारे यहाँ जो है ना कि है भी ज़्यादा, और तो है आलू सबसे ज़्यादा खाया भी जाता है। और हमारे यहाँ ही नहीं, हर जगह पर आलू ज़्यादा ही कुछ खाया जाता है, क्योंकि आलू ही मेन सब्ज़ी जो होती है वो मेन सब्ज़ी होती है। और इधर हमारी कचौड़ियाँ भुन रही हैं कढ़ाई में, तो पाँच पाँच कचौड़ी करके मैंने भूनी थी और बिल्कुल धीरे धीरे आंच में भून रहे हैं, तो अच्छे से हमारी कचौड़ियाँ भी भुन रही हैं। और अभी हमारे जो है ना कि कचौड़ी पूड़ी बनाने के बाद में फिर हम लोग सारे काम भी अभी ख़त्म कर लेंगे शाम को ही, सुबह के लिए नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि जो शाम के काम है वो अब हम लोग शाम को ही ख़त्म कर लेते हैं। कभी-कभी किसी किसी दिन ऐसा हो जाता है कि थके हों या फिर कुछ काम में और लग जाएं या फिर ज़्यादा कुछ देरी हो जाती है, तब हम लोग छोड़ देते हैं काम। वैसे तो सारे काम शाम को ही ख़त्म कर लेते हैं। और यहाँ पर सभी लोगों के लिए लगा दिया है खाना, बुआ, आरोही के पापा और पापा जो हमारे ससुर जी, और आरोही भी साथ में खाना खा रही हैं। तो हम लोग अभी तीन लोग बना रहे हैं, क्योंकि सारी बन जाए उसके बाद में ही हम लोग खाएंगे और फिर सारे काम करेंगे। और आज चारपाई अच्छे से डाल ली थी, तो पापा और आरोही के पापा चारपाई पे बैठे हैं और बुआ लिए हैं आरब को, क्योंकि आरब इतने टाइम सो गए थे तो आराम से लेटे हुए हैं। और यहाँ पर साथ में ही सभी लोग खा लेते हैं तो अच्छा लगता है, खाना बनाते हुए भी अच्छा लगता है और जो लोग खाना खा रहे हैं इन लोगों को भी अच्छा लगता है साथ में खा खाते हुए। और आज जो है ना कि थोड़ी सी देरी भी हो गई थी, लेकिन फिर भी हम लोगों ने कहा चलो जो काम है वो ख़त्म ही कर देते हैं। और काफ़ी टाइम लग गया था पूड़ी कचौड़ी बनाने में। वैसे जो हम लोग रोटी चावल ये चीज़ें बनाते हैं थोड़ा सा कम टाइम लगता है, लेकिन पूड़ी कचौड़ियों में कुछ ज़्यादा ही टाइम लग जाता है। और दीदी का खाना काफ़ी टाइम हो चुका है, तब का बन चुका है, क्योंकि दीदी की बिटिया भी गई थी तो जल्दी से ही खाना बन गया था। तो हमारा ही खाना बाकी रह गया था। और ठंडी बहुत ज़्यादा है, एकदम से बहुत तेज़ हवा चल रही है, तो जल्दी ही कर रहे थे कि जल्दी जल्दी खाना बन जाए, उसके बाद में सभी लोग नीचे चलो। और हम लोगों ने यहाँ पर फिर खाना खाया भी नहीं था आज, आज हम लोगों ने नीचे खाना खाया था। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। जो दोस्त हमारे कमेंट नहीं कर पाते हैं, हमारे ब्लॉग पर आते हैं, हमारे ब्लॉग को पसंद करते हैं, उनको भी तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। जो भी हमारे भैया दीदी हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और इधर खाना तो बन गया था, उसके बाद में सभी लोगों ने खाना खा भी लिया है। फिर हम लोग लग गए थे बर्तन धुलने में, तो हम लोगों ने कहा कि चलो जल्दी जल्दी से बर्तन भी अब धुल कर रख देते हैं। तो हमारी ननद जी बर्तन धुल रही हैं और हम बर्तन मांज रहे हैं, तो जल्दी थोड़ा सा हो गया था। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।